सारे भाइयों ने राम राम भाई, मैं हूं थारा देसी पत्रकार करमू। देसी मुलाकात और भीतर की बात और भीतर की बात हमारे कार्यक्रम चल रहे हैं। नेताओं तो हमारी मुलाकात चल रही थी, उसके बाद भाई जिस हरियाणवी पत्रकारिता का डंका हरियाणवी की वजह से बज जाए तो हरियाणवी गाने का भी डंका इस टाइम पूरा संसार में बज रहा है। तो अलग अलग कलाकारों की बात करें, अपने अपने लेवल पर उन्होंने अपनी धूम मचाई है भाई। आज जिस कलाकार ते देसी मुलाकात में थर तक कराने जा रहा हूँ, हरियाणा के बहुत से गाने उसके बनाए हुए हैं, एक्टर है, राइटर है, डायरेक्टर है। भाई जब शुरुआत करा तो ओला पटोला की बात करा, सॉलिड बॉडी की बात करा, बात करा, तागड़ी की बात करा, बहू काले की बात करा, उसके बाद एक सुतरी सी छोरी का नाम था एक नया गाना आया है जिसके बारे में एक और नई जानकारी दे दूं। लगभग सत्रह लाख वीडियो टिकटॉक पर उसकी आली, सत्रह लाख। तो उस पर दर्शक कितने हो गए होंगे तुम भी इस बात का अंदाज़ा नहीं ला सकते दर्शक कितने हो गए होंगे। डीजे किंग की उसने उपाधि मिल चुकी है भाई। नजफगढ़ का हम इस, अ, में पार्क में मौजूद हाँ और ओपन जिम यह है। तो सुबेरे सुबेरे तड़के तड़का तड़के तड़के देसी मानस आड़े जिम करना रहा है। नाम है अजय हुड्डा, डीजे किंग की भी उपाधि है। उस तो आप देसी मुलाकात करांगे। ओपन जिम में एक्सरसाइज करना रहा भाई। भाई अजय हमारे दर्शकों राम राम करते हैं।
राम राम जी, राम राम सबने।
तरुण भाई तरुण तो एक बार थोड़ा जहाज मत उतर ले भाई।
राम राम जी।
तो अजय भाई हमारे देसी मुलाकात और देसी जो कलाकारों के लिए देसी मुलाकात के कार्यक्रम चल रहे हैं, तो शुरुआत करते हुई इस जो करनून का आ रहा बोला किसी ने मेरे तो धक्का दिया था इस, इस तरफ इस लाइन में, तो शुरुआत करते हुई फौज में भी रहा पंद्रह साल, उसके बाद के जैसे कोई गाना में आ गया, राइटर बन गया, एक्टर बन गया। शुरुआत करते हुई भाई।
शुरुआत तो सबसे पहले मैं बताना चाहूँगा करमू भाई, एक्सरसाइज करते रहे साथ में क्या?
हाँ भाई, हाँ बिल्कुल करते रहो कोई नहीं।
हाँ, सबसे पहले तो शुरुआत ये हुई कि जब मैं फ़ौज में था, तकरीबन उम्र अठारह उन्नीस साल थी जब मैं ट्रेनिंग पास आउट होने के बाद बॉर्डर पे गया।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो वहाँ पे चिट्ठियों का दौर था, उस टाइम पे फ़ोन वगैरह की सुविधाएं नहीं थी।
हाँ, चिट्ठी ना कोई संदेश।
तो हाँ, तो चिट्ठियों में अपनी भावनाएं लिखता था, वो हरियाणवी रागनियों के रूप में लिखता था मैं।
अच्छा भाई।
तो स्टार्टिंग में रागनियाँ लिखता था, काफ़ी रागनियाँ लिखी मैंने तो फौजी भाइयों के लिए, बॉर्डर के लिए।
हम्म, हम्म,
तो वहाँ पे जो फौजी भाई थे उन्हें वो बहुत ज़्यादा पसंद आती थी, क्योंकि देशभक्ति की चीज़ है, फौजियों को बहुत ज़्यादा प्रभावित करती है अपनी तरफ।
हम्म, अच्छा, हम्म, हम्म,
तो उन्होंने ही हौसला मुझे दिया कि आप अच्छा कीजिए, आप कर सकते हैं।
हम्म, हम्म,
तो धीरे धीरे लिखता रहा, लिखता रहा, कब धीरे धीरे ये दौर हरियाणवी में भी सॉन्ग्स की तरफ चला गया।
हम्म, मतलब हाँ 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 बिल्कुल।
हरियाणा में डीजे हट जाता हूँ, मैडम बैठ बोलेरो में पानी आली, ये चलने लगे। तो मुझे लगा क्यों ना मतलब सॉन्ग्स लिखे जाएं।
हम्म,
मुझे नहीं पता था कि मैं इस लाइन में आऊँगा, बस मैं अपने शौक के लिए लिखता था।
हम्म। मतलब आपने जो फौजी भाई थे उनने आपको मोटिवेट कराया भाई तू इस लाइन में भी जा सका है, आड़े गोली चलावा है ओड़े गाने चला।
नहीं, उन्होंने बिल्कुल ऐसा कहा कि मतलब आप ऐसा लिखिए, क्योंकि वो सुनना चाहते थे ना।
हैं? हम्म,
उन्होंने सोचा था ना मैंने सोचा था कि मैं एक कलाकार बनूंगा या इस फील्ड में आऊँगा।
शुरुआत कब तक करी भाई?
जब मेरी डायरियाँ थी जो इतनी मोटी मोटी भर के लाता मैं, वो बॉर्डर से लेके आता, तो आके मैं अपने छोटे भाई को, घर वालों को, दोस्तों को सुनाता।
भरी पड़ी थी तो। हम्म, हम्म, हम्म,
<clears throat> तो वो कहते यार भड़क मत कर।
हाँ, मतलब हंसी भी लाई होगी शुरू में।
हंसी भी लाते नहीं बोले भड़क मत कर, करना तो को गाना काट ले, मतलब हरियाणवी में ठेठ बोलते कि गाना निकाल ले इसका अच्छा।
हाँ। हम्म। हाँ। हाँ, गाना निकाले।
तो मैंने सोचा अब मैं कहा भाई गाना तो कैसे निकालूं, इतने बड़े बड़े कलाकार गाना निकाले हुए हैं।
भाई तेरी एक्सरसाइज कौन खराब होगी, गिल्ला गिल्ला चलता रहो।
हाँ थैंक यू.
हाँ।
तो मैंने कहा कि ठीक है।
हम्म।
तो मेरा भाई ने मुझे मंजीत पांचाल मेरे गुरुजी से मिलवाया, उन्होंने वो स्पेशल बुला के लाए उनको।
अच्छा। अच्छा भाई।
तो तब मंजीत पांचाल जी से गुरुजी से मिला तो उन्होंने कहा यार बहुत अच्छा लिखता है, तुझे आना चाहिए इस लाइन में।
हम्म।
तो मैंने कहा ठीक है ओके। तो मैंने उन्हें अपने सॉन्ग्स लिख के दिए, लव गुरु एल्बम।
तो
तो उन्होंने मुझसे कहा कि अच्छा फेस है, क्यों नहीं है एक्ट आप करते।
बॉडी साडी ठीक है, अच्छी बॉडी है, तो एक्टिंग में आ जा।
हाँ हाँ तो <laughs> बिल्कुल। तो उनके कहने से मैं इस लाइन में आ गया। और
तो इसकी एक्टिंग की कोई प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी ली थी? अब भीतरे एक्टर बैठा था एक।
पता नहीं एक्टर तो आज तक है कि नहीं, मुझे इस बात का नहीं पता, लेकिन ट्रेनिंग कहीं नहीं ली। मुझे तो पता नहीं था मीड क्लोज वाइड शॉर्ट क्या होते हैं, रियली इस बात का भी नॉलेज नहीं था।
हम्म।
जब पहली बार मैं कैमरे के सामने गया, जब कैमरे के सामने पहली बार गया, लोगों ने पसंद कर लिया, मेरे गुरुजी भी संतुष्ट थे, तो मुझे लगा कि मुझे आगे कुछ करना चाहिए।
हम्म, पहला गाना अजय भाई कौन सा अपना?
पहला एक सैड सॉन्ग था जिसमें मैंने एक बूढ़े का रोल आपकी तरह खंड का धोती पहरा था, सैड सॉन्ग से शुरुआत की थी।
अच्छा अच्छा, सैड सॉन्ग तो है।
लेकिन मैं अपनी शुरुआत मारी गाड़ में पटोला से ही मानता हूँ 2014 से, जो मैंने बिल्कुल अपने तरीके से किया था, किसी की ना मान के।
अच्छा अच्छा, और वो सुपर डुपर भी गाया था ओला पटोला।
तो वहाँ से हाँ 2014 का बेस्ट सॉन्ग था। तो
तो लगातार भाई अजय मेरे पे जो जानकारी है, लगातार पाँच साल आता है डीजे पे टॉप सर्चिंग रही है, डीजे पे जो गाने बजे, डीजे किंग की भी उपाधि इतना मिली भाई। तो ये जो अ, क्योंकि इस लाइन में कंपटीशन भी है, चुनौती तो हुए हैं, तो कंपटीशन का भी सामना करना पड़ेगा, उतार चढ़ाव भी खूब आए होंगे, अब नए नए कलाकार भी होने लग रहे हैं, उनके लिए भी चुनौती हो।
हाँ हाँ बिल्कुल।
तू एक एक्सपीरियंस होल्डर में मानांगे क्योंकि लगातार पाँच साल तक जो डीजे पे पहले नंबर पर गाने चल रहे हो जिसके, तो उनके लिए क्या कहना चाहूँगा और अ, जो कंपटीशन हुआ है उसको पार करने के लिए किस तरह की तैयारी चल रही है?
देखिए नंबर वन होना बहुत आसान है, बरकरार रहना बहुत ज़्यादा मुश्किल है।
हम्म। हाँ, बरकरार।
जब मैं एक जिम्मेवार कलाकार हो गया 2014 में मारी गाड़ में पटोला हिट हो गया, तो लोगों ने, कलाकारों ने भी मुझसे कहा कि तुक्का है, एक बार लग जाता है, दुनिया आई है, एक एक गाना सबका हिट हो जाता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो मेरे पास बस एक ही चीज़ थी कि मुझे दोबारा हिट होना है।
हम्म।
तो मैंने और ज़्यादा मेहनत की और 2015 में मेरे चार गाने सुपर हिट रहे।
हम्म।
उसमें सॉलिड बॉडी बहुत बड़ा गाना था 2015 में जो आया, सॉलिड बॉडी था, मौका सोका था, जोबन का भरोटा था, बोल पड़े न मर जानी बोलन में के टोटा से, और उसके बाद था तेरे रेट बढ़ गए।
सॉलिड बॉडी। हम्म।
तो डीजे पे 2015 में एक तरफा बज रहा था, तो रियली मुझे बहुत अच्छा लग रहा था।
हम्म। हम्म।
और उन लोगों के मुंह पे ताला था जो ये कहते थे कि यहाँ पे लोग लक से चलते हैं, यहाँ लक से नहीं मेहनत से चलते हैं।
हम्म। मैम स्ट्रगल जरूरी है और वो लगातार जरूरी है।
अगर आप जुनूनी हैं, हाँ मेहनत, और उसके लिए आपको चाहिए एक बहुत अच्छी टीम।
हम्म।
बस मुझे नहीं पता मैं कितना अच्छा कलाकार हूँ, लेकिन मुझे इतना मालूम है कि मैं एक सिलेक्टर बहुत अच्छा हूँ, क्योंकि जो सिलेक्शन करके सिंगर, म्यूजिशियन, आर्टिस्ट, डीओपी, जो भी पूरी टीम बनाता हूँ, वो टीम एक अच्छी टीम होती है और वो रिजल्ट देती है।
हम्म। हम्म।
तो मैं किसी न किसी मायने में एक सिलेक्टर बहुत ज़्यादा अच्छा हूँ।
अच्छा भाई, नो भी सुन मैं कोई नई सीरीज की शुरुआत करने जा रहे हो, क्योंकि आ, एक भी सूत्री सी छोरी जिसके बारे में मैंने दर्शकों ने बताया भी था, टिकटॉक पर सत्रह लाख के लगभग वीडियो आई, तो उसका अनुमान भी दर्शक लाख के कितने लोगों ने देख ली होगी।
हाँ, बहुत करोड़ों लोगों ने, हम कैलकुलेट नहीं कर पाए हैं इतने लोगों ने।
तो उस, हम्म, अच्छा ये वे भाई खाते चल रहे हैं हिसाब किताब बड़माया नहीं है वे।
हाँ बिल्कुल, दो तीन दिन पहले हमने शुरुआत की कि जोड़े हम, हैं, एग्जिट दें लोगों को, लेकिन नहीं जोड़ पाए।
हम्म।
रियली बहुत ज़्यादा, कई करोड़ों हैं।
तो आ, मतलब टिकटॉक पर पहला प्रमोशन के लिए गिर दिया था कि स्वाद स्वाद में गिर दिया था गाना?
जी प्रमोशन के लिए नहीं, वैसे ही बस मज़े के लिए डाल दिया था। और आज हरियाणा नहीं, मतलब पूरे इंडिया में इसको इतना वायरल किया जा रहा है। सनी लियोनी तक की वीडियो आ चुकी हैं और टिकटॉक पे जितने भी टॉप जिनके मतलब फॉलोअर्स हैं, सबसे ज़्यादा टॉप सेलिब्रिटीज़ हैं टेन, उनमें टेन में से एट ने इसके ऊपर वीडियो बना दी गई है।
हम्म। हम्म, हम्म। एक टाइम था अजय भाई जी पंजाबी गाने का ट्रेंड था, हरियाणवी गाने चाहे तो चढ़े नहीं करते और चढ़े तो इसे चढ़े उतरे नहीं रहे नीचे, डंका बाज रहा पूरा इसका।
तो
तो इसका क्रेडिट किसने दोगे और इसका श्रेय किसने, और इसको लगातार बनाए रखना के लिए किस तरह की रणनीति रहोगी?
सबसे पहले तो इसका श्रेय देना चाहूँगा मैं कलाकारों को, हरियाणवी कलाकारों को, जिन्होंने इतनी मेहनत करके इतने अच्छे अच्छे गीत बनाए कि लोगों को पसंद आए। उसके बाद हरियाणवी ऑडियंस को, उसमें एक हरियाणा हरियाणा नहीं, पूरा अपना उत्तर भारत, आज हरियाणवी को गुजरात, मध्य प्रदेश, बिहार तक सब सुनते हैं।
हम्म।
तो सभी का धन्यवाद देना चाहूँगा जो हरियाणवी को इतना लाइक कर रहे हैं।
हम्म। अच्छा भाई, हरियाणा में किस जगह से बिलोंग करा, क्योंकि दर्शकों की भी उत्सुकता है भाई पैदा खड़ा हुआ है अजय, अजय का गांव कौन सा, पैतृक गांव?
जी मेरा गांव खिडवाली है रोहतक के अंदर, और मेरा जी जी सांगी खिडवाली, आप गए हैं शायद?
अच्छा अच्छा, सांगी खड़वाली। अच्छा हाँ, हुड्डा का गढ़ है भी, भूपेंद्र सिंह हुड्डा का।
हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल। तो वो मेरा गांव है और वहीं से मैंने पूरी शिक्षा ली है, वहीं पढ़ा हूँ मैं, कहीं बाहर नहीं पढ़ा हूँ, वहीं रहा हूँ।
अच्छा, तो आज की डेट में अजय हुड्डा ने यह चीज़ महसूस हुआ है भाई फौज में रंदे और प्रमोशन होंदी वही अच्छी थी, आके इस कलाकारी वाली लाइन में देसी कलाकार बनने में स्वाद आ रहा है, क्या फील करे अजय हुड्डा, क्या फील फील करे इस बारे में?
देखिए फौज की तो मैं जितनी नौकरी करना चाहता था पूरी करके ही आया हूँ।
हम्म।
मुझे बस ये है कि जो यहाँ प्यार मिल रहा है, इतना प्यार सौभाग्य से ही किसी को मिलता है।
हम्म।
मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और वैसे तो इंसान की कभी मनसाएं पूरी नहीं होती हैं, लेकिन मैं संतुष्ट हूँ कि मुझे इतना प्यार मिल रहा है।
हम्म।
बस माता रानी यूं ही आशीर्वाद रखे और लोग यूं ही प्यार करते रहें, इससे ज़्यादा कुछ चाहिए भी नहीं मुझे।
सरस्वती माँ है। अच्छा एक चीज़ और है अजय हुड्डा भाई, चाहे कलाकार होए अपने कलाकार हम हमने खास बात देखी है जो थोड़ा सा हिट हो जाए नहीं वो चाहे तो बॉलीवुड की तरफ भाजेगा और चाहे राजनीति की तरफ भाजेगा। कदे कदे यह भी चसक आवे है राजनीति में जान की या फिर बॉलीवुड में जान की, कुछ इस तरह की।
नहीं करमू भाई, मेरा मानना ये है थोड़ा सा उल्टा कि आज बॉलीवुड यहाँ आ रहा है, हमें वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है। बॉलीवुड हमें ढूंढ रहा है, हरियाणवी के अंदर अपना भविष्य देख रहा है।
डंका हरियाणवी का बज रहा है।
हाँ, तो हम वहाँ भविष्य ना देखें, बॉलीवुड जब यहाँ भविष्य देख रहा है तो वहाँ जाने की ज़रूरत नहीं है, उन लोगों को यहाँ आना पड़ेगा अगर यूं ही मेहनत करते रहे कलाकार तो।
अच्छा हुड्डा का गढ़ तो है भाई, राजनीतिक चसक भी होगी। राजनीति कदे आए कदे कीड़े जाके भीतर, राजनीति के कीड़े, पॉलिटिक्स के कीड़े
हाँ, थोड़े थोड़े
थोड़े थोड़े वहीं पे थोड़े शांत बैठे हैं, उछलेंगे तो वो बाहर आऊंगे।
अभी और दो हुड्डा लगे हुए हैं, तो उनके बाद सोचेंगे।
अच्छा, उनके बाद सोचे तो किस तरह की राजनीति, मतलब आपको वाजिब बढ़ जाएगा राजनीति में जिब पता होगा, आप कुछ पहले भी पत्ते खोलना चाहोगा, किस तरह की राजनीति करना चाहोगा?
वो उसके बाद की है। वैसे मैं बता ही दूं कि अभी चार पाँच साल तो नहीं सोच रहा हूँ, उसके बाद ही इस बारे में सोच पाऊँगा।
अच्छा, चार पाँच साल अपना जो करियर है उसको बूम पे ले जाना।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, चार पाँच साल सिर्फ और सिर्फ हरियाणवी को देना चाहता हूँ।
अच्छा अजय भाई, कोई कुछ लोग कंपटीशन करे हैं सैमी वाला उसते मान लो कलाकार थे, और कुछ लोग हाँ कंपटीशन हो खुद ते।
हाँ
तू अपनी थ्योरी बता, कंपटीशन खुद ते है कि सैमी वाला है?
जी, मेरा कंपटीशन जो होता है वो मेरे पिछले गाने से होता है, मेरा खुद से होता है, किसी और के बारे में नहीं सोचता हूँ।
अच्छा अच्छा,
लोग सोचते और देखते होंगे, वो उनकी स्ट्रेटजी है, वो क्या करते हैं, लेकिन मैं तो सिर्फ ये मानता हूँ कि पिछले काम से मुझे अब की बार और बेटर देना है।
हम्म, मतलब उससे ऊपर लेके जाना उसको।
हाँ बस।
अच्छा भाई देखो, लाइफ इसी चीज़ हो जिसमें उतार चढ़ाव है, जीवन एक संघर्ष है, या तो एक पेटेंट लाइन है, और संघर्ष का मतलब है चुनौती आना, उतार चढ़ाव आना। एक दौर ऐसा आया जय भाई तेरा जिसमें तेरा गाना पे परफॉर्मेंस की बात आवे तो बहुत सी फीमेल आर्टिस्ट परफॉर्मेंस देंदी रही। मैं खुल के पूछ लूँ, अनु कादयान के बारे में पूछना चाहूँ, वो इंसिडेंट भी ऐसा हो गया, मतलब कदे तो इस रिलेशन हुई अनु कादयान के लिए तेरी भाई भाई हाँ जमा घर बहरन होगी चलो, और ये भी ऐसा सिस्टम हो रहा है, दूरी घनी दूरी, किसी ने बीच में दूरी घेरी है तारे, अब तारी अंडरस्टैंडिंग बिगड़ी, मतलब कोई षड्यंत्र है, क्या कहना चाहोगा? क्योंकि ये बड़ा सवाल बन गया है।
देखिए, पब्लिक के माध्यम से इतनी चीज़ें खोल के तो नहीं बता पाऊँगा, सॉरी, क्योंकि
हाँ, भीतर की बात कर दे यार, मैं भीतर की बात कटवाना आया हूँ, भीतर की भाप कटवाना आया हूँ। हैं?
मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि बहुत जल्द स्क्रीन शॉट नाम के एक चैनल पे नया चैनल यूट्यूब चैनल शुरू कर रहे हैं, उस पर एक रिलेशनशिप नाम से वेब सीरीज़ आ रही है, तो करेक्टर के नाम चेंज होंगे, बाकी कोशिश करूँगा कि अपनी आप बीते आप लोगों तक लेके आऊँ।
अच्छा भाई, अच्छा, मतलब सत्य घटनाओं पर आधारित है, किरदार के नाम बदल दिए गए हैं, हैं?
जी, कोशिश करूँगा रिलेशनशिप को लेके आने की, और उस रिलेशनशिप में तरुण मोर हीरो हैं।
भाई तरुण मोर ने भी ले लिया, दिखा दे एक बार फ्रेम में।
जी तरुण मोर, हाँ जी।
तरुण मोर भाई हमारे दर्शकों ने राम राम कर दे तू।
राम राम जी।
और जो वेब सीरीज नई आने लग रही है अजय भाई की, तो उसके बारे में तरुण भाई आप उसमें एज एन एक्टर वो कर रहे हो, क्या कहना चाहोगे?
हमने हरियाणा में काम किया इतने सालों तक और हमारा टारगेट यही था कि पूरे ऑल ओवर इंडिया में वो चीज़ें फेमस हो, हमारे गाने बहुत वो इंडिया लेवल पे फेमस हुए हैं।
हम्म।
तो फिर हमने एक प्लान किया कि कुछ अब इंडिया लेवल के लिए ही प्रोजेक्ट बनाते हैं।
पोलाइट में लिया है, पोलाइट में उसको शुद्ध हिंदी में।
बिल्कुल हाँ, अब उसको हिंदी बेस्ड ऑडियंस, हमारा टारगेट ये है कि डीयू के स्टूडेंट, यूथ बेस्ड एक ऑडियंस के लिए वो हम तैयार कर रहे हैं।
हम्म। हम्म। थीम क्या होगी तरुण भाई उसकी?
थीम यूथ बेस्ड होगी, जो आज, आज का यूथ कर रहा है, उनकी लाइफ की स्ट्रेटेजी जितनी भी होती है, उनकी लाइफ की नोक झोंक, उनकी लाइफ का प्यार, स्ट्रगल जो उनकी लाइफ में होता है वो सब कुछ दिखाएंगे।
हम्म। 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 हाँ, जो एक्चुअल में हुआ है वो, हाँ, हाँ,
जो एक रियल यूथ है आज के टाइम पे, क्योंकि जो मैं रियल हूँ मैं उसको ही पब्लिक को दिखाऊंगा तो शायद उन्हें ज़्यादा अच्छा लगे।
उसमें कुछ शिक्षा भी छुपी होगी, सिर्फ वह चल लगी
नहीं, शिक्षा हर चीज़ में मिलती है, शिक्षा
नजरिया, नजरिए के ऊपर डिपेंड है।
नज़रिया भी है। शिक्षा तो ये होगी कि एक यूथ की लाइफ देखने का मौका मिलेगा हमारे थ्रू, जो हम बेटर कर सकते हैं। और आप लोग स्क्रीनशॉट चैनल को सब्सक्राइब करना, उस पर आपको दिखेगी।
हाँ,
अभी चैनल एक दो दिन में रेडी हो जाएगा।
अच्छा भाई,
एक अगस्त को फर्स्ट एपिसोड आ जाएगा।
पहले अगस्त में फर्स्ट।
हाँ, एक अगस्त को फर्स्ट एपिसोड आ जाएगा।
हम्म, हम्म, हम्म,
और जो बिल्कुल यूथ बेस्ड है, एक हरियाणवी गाने होते हैं, एक अलग स्टाइल होता है, हरियाणवी गाने, बॉलीवुड मूवी बनती है, तो हर चीज़ का एक अलग अलग स्टाइल होता है।
हम्म, हम्म।
इसका एक अपना अलग स्टाइल होगा।
मतलब अजय तो करने लग गया एक्सरसाइज, <laughs> मतलब वो कहने मौका बचोका टीम काट दे एक्सरसाइज रू। आजा भाई और पूछ लेना सवाल। तो भाई इब क्योंकि आपने कहा भाई पाँच साल और मैंने इसके अंदर पूरा तपना है, कसुतर डाल तपना है, तो वेब सीरीज की बात आई, तरुण भाई उसमें एज एन एक्टर आ रहे हैं, तो उसकी स्क्रिप्ट आपने लिखी है?
बिल्कुल बिल्कुल। जी जी जी। हाँ, script as a writer, as a director मैं हूँ और हीरो हैं तरुण भाई, तो उसके ऊपर काम चल रहा है।
अच्छा। अच्छा भाई, अ, अ, कुछ कलाकार तो ऐसे हैं जो अपना ही धुन में ही मस्त रहे हैं, बस मेरा मेरी ज़िंदगी, मेरी निजी ज़िंदगी, मेरा एक दायरा, वो कुएं के मिंडक बन जाए, बुरा ना मानियो। और कुछ कलाकार ऐसे हैं जिनने समाज के लिए भी कुछ करना हुआ है। मेरे पर जानकारी है संत गोपाल दास का लगन ही उठ बैठ रही है, वो बाबा भी पक्का फक्कड़ है, वो जिद्दी बाबा है, और जिस बात पर जे हट जाए, और तो हम कई बार गेले उठो बैठो सपोर्ट करो, के कारण भाई?
बहुत बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बिल्कुल। जी, पहली बात तो गोपाल दास जी के जो कैरियर रहा है, जो उन्होंने गौ माता को दिया है पूरा जीवन, उसके लिए मतलब जितना धन्यवाद करना चाहूँ गुरु जी का बहुत ज़्यादा कम है। उन्होंने बताया है, युवाओं को जगाया है कि गौ माता क्या है, उसकी शक्ति क्या है।
हम्म,
तो गौ माता के प्रति बहुत ज़्यादा प्यार है और उनकी लगन देख के, गुरु जी की लगन देख के हम इस मतलब बीड़े में उनके साथ हैं और बहुत ज़्यादा खुशी होती है कि हम कुछ कर पाएँ।
हम्म। कई बार जिस तरह भाई टाइट शेड्यूल हुआ है, अपनी शूटिंग चल रही हुआ है और बाबा जी का ऑर्डर आ गया भाई मेरा यह कैंपेन चल रही है, मेरा साथ दो, तेरे सामने दो ऑप्शन है, तेरी शूटिंग और बाबा जी का आदेश, उसमें कौन सी चुनो, सिलेक्शन कौन सी का होगा?
देखिए, सबसे पहले तो पूरा टाइम मैं चाहूँगा कि गौ माता के लिए ही है।
हम्म।
अगर ऐसी कोई बात आती है, कई बार ऐसा होता है कि गौशाला में या कहीं भी ज़रूरत होती है तो पहले हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी वो है।
जी। अच्छा भाई, कुछ कलाकार जो एक सवाल बीच में छूट गया था, जो नए कलाकार आने लग रहे हैं, उन नए कलाकारों को अपनी हरियाणवी इंडस्ट्रीज आड़ा है, आड़ा नहीं आवे और आड़ा की बजाय ऊपर जावे, उसके लिए क्या संदेश? आखिरी सवाल भाई, मैसेज क्या करना करना चाहिए?
मैं सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि एक आर्टिस्ट का कोई जोन नहीं होता है। लोग कहते हैं कि अजय हुड्डा सिर्फ डीजे सॉन्ग बनाता है, ऐसा कुछ नहीं है। अजय हुड्डा अगर लिखना चाहे तो भारत में हरियाणा जैसे भी लिखता है, लाडला भगत सिंह जैसे भी लिखता है, सुथरी सी छोरी जैसी रागनी भी लिखता है, भजन भी लिखता है, तो नो डाउट आप सब कुछ लिख सकते हैं। एक आपने बताया ना, कुएं का मेंढक मत बनिए, कलाकार का काम नहीं होता कुएं का मेंढक, उससे बाहर निकलिए, हर जोन का काम कीजिए।
हम्म। हम्म।
तो मैं
मतलब समाज के लिए बहुत बड़ा काम कर सके कलाकार।
बिल्कुल हर आईना यही नहीं है कि आप सिर्फ रोमांटिक चीज़ें दें या सिर्फ मतलब बदमाशी का, जैसे कि मेरा भारत में हरियाणा आया, मतलब हर ये आया अभी हरियाणा वाले आया, बिल्कुल चाहिए।
हम्म। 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 ऑलराउंड परफॉर्मेंस जरूरी है।
समाज को सब कुछ देना है, कलाकार का काम है समाज को सब कुछ देना। तो मैं चाहूँगा अपनी जिम्मेवारी समझे कलाकार और उस जिम्मेवारी के साथ काम करें, तो मुझे नहीं लगता ऑडियंस आपको नकारेगी।
ठीक, चलो तो भाई आज हमने देसी मुलाकात करी भाई अजय हुड्डा थे और तरुण भाई थे, जो इनकी नई सीरीज आने लग रही है रिलेशनशिप के नाम से, रिलेशनशिप।
स्क्रीनशॉट यूट्यूब चैनल है, स्क्रीनशॉट यूट्यूब चैनल पे
अच्छा अच्छा, स्क्रीन शॉट यूट्यूब चैनल है और रिलेशनशिप टाइटल है उसका, वेब सीरीज है, रोमांटिक एपिसोड है भाई, रोमांस भी है, एक्शन भी है, ड्रामा भी है, और भाई गाने भी हैं, और भक्ति भी है, देशभक्ति भी है, और प्रभु भक्ति भी है, और सारे डाल की भक्ति बटली हो रही है भाई।
रिलेशनशिप वेब सीरीज है, रोमांटिक एपिसोड है ये।
और देसी कलाकार हैं भाई, और देसी के साथ इब भारत के स्तर पर, राष्ट्रीय स्तर पर वह सीरीज इसलिए शुरू करी है, एक्चुअल में बहुत से यूथ के साथ कुछ समस्याएं आवे हैं, वह समस्याएं उसमें प्रदर्शित करेंगे, किस डाल की समस्या का सामना उस युवा ने, उस नौजवान ने करना पड़ा है। भाई सारे के सारे उसे में घुस जाओगे कि गाने भी चलते रहेंगे?
नहीं, गाने भी आएंगे।
नहीं, गाने चलेंगे हम, जैसे कि हम दस दिन हो चुके हैं दिल्ली में, तो मैं बता दूं आपको एक साल के लिए मैं बाउंड हूँ स्क्रीन शॉट कंपनी में, तो उसमें सिर्फ मेरा दस से पंद्रह दिन का हर मंथ, हर महीने दस पंद्रह दिन मैं यहाँ काम करूँगा दिल्ली में, उस वेब सीरीज़ पे काम करेंगे।
अच्छा, हम्म, अच्छा, एक साल तक उसमें, अच्छा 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 अच्छा, ठीक ठीक,
बाकी जो पंद्रह दिन बचेंगे उसमें तरुण भाई मोर कंपनी को संभालेंगे और मैं सॉन्ग्स को संभालूंगा।
हम्म, भाई दे, ठीक ठीक। एक मैं निवेदन करूंगा, दिल्ली मेरा घर हरियाणा ना ना भूल जियो भाई, कहते हरियाणा ने, हाँ, हरियाणा, चलो हाँ तरुण भाई कुछ कर।
भाई नहीं, हरियाणा के लिए ही यहाँ आए हैं।
दिल्ली हरियाणा तो एक ही है हमारे लिए तो।
हाँ। भाई हरियाणा की माटी के हैं तीनों, कोई ऐसी बात को नहीं। हाँ डंका पूरा संसार में बजा रखा है हरियाणवी ने, इसमें कोई दो राय नहीं। और हाँ, और भाई मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा, वीडियो, अ, हमने देसी मुलाकात हमारी चल रही थी, आज हमारी देसी मुलाकात अजय हुड्डा भाई थे और तरुण भाई रही थी, तो इसमें हमने पूछा इन पे भाई इनकी भीतर की बात और भीतर की बांप कटवाई और कोशिश करी, रुक जा बेटा, कोशिश करी हमने भाई अजय हुड्डा की अभी तक की लाइफ के थी और आगे वो के एजेंडा लेके चल रहा है।
SANSAR KRANTI ने भी।
तो वीडियो पसंद आवे तो लाइक करियो और घणी पसंद आओ तो शेयर करियो और उस तो भी घणी पसंद आ जाए तो सवा शेयर करियो। और भाई तो हम तो अपनी अपील करके हमारी अपील भी कर दो हमारे दर्शकों और नई चीज़ कुछ कहना
बिल्कुल, सबसे पहले करमू भाई का बहुत बहुत धन्यवाद। और भाई साहब मैं ये कहना चाहूँगा, जो आपने हरियाणवी में पत्रकारिता करके जो लोगों को अपनी तरफ आकर्षित किया है, आज युवा क्या मतलब गांव में जाते हैं, बड़े बूढ़े पूछते हैं भाई करमू से मिला है?
हम्म।
मैं कहा हाँ करमू से मिला हूँ। तो रियल
या या थोड़ा अजय भाई बताऊं, या थोड़ा तरते मिली या हरियाणवी गाने का डंका बाजे नहीं तरुण भाई, तो मामले नु हो गया हरियाणवी पत्रकारिता का भी डंका बाज सका है जी, हरियाणवी गाने का डंका बाजे।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत बढ़िया सैल्यूट है आपको और आपकी टीम को
बिल्कुल, सबसे बड़ी तो सोच है और शुरुआत। आप कुछ भी काम करो उसकी शुरुआत अगर आप अच्छे उससे करते हो तो वो कभी फ्लॉप नहीं होता। और हम तो वर्क ही स्मार्ट वर्क पे करते हैं, हमारा तो बे एम ही यही है।
चलो चलो भाई, ये लगे सारे ने नो कही होगी हमारी वीडियो शेयर करियो, हमारे दर्शकों ने तुमने कह दो इन वाली वीडियो सवा शेयर कर दियो, सवा शेयर के कह दो भाई,
भाई पूरी डेढ़ शेयर कर दियो।
शेयर भी करना, लाइक भी करना और कमेंट भी करना,
<laughs>
अच्छा हाँ, कमेंट इसलिए जरूरी है भाई, उससे नो बेरा पड़ जाएगा तो हम अजय भाई और तरुण भाई की बातें से कितना सेटिस्फाई हो। लाइक कर दियो पसंद आओ तो, और जब नहीं पसंद आओ तो न्यू वाला भी है न्यू कर दियो, और जब पसंद आ जाए, घनी पसंद आ जाए, न्यू करके और सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा दियो, जरूरी है क्योंकि हरियाणवी पत्रकारिता का और हरियाणवी कलाकारों का डंका बजान खातर फैलाव जरूरी है।
ऐसा ही करना।
फैलाव है तो पहचान है, पहचान है तो अपनी हरियाणवी का डंका बाजे। बहुत बहुत धन्यवाद इस देसी मुलाकात में तो हम जुड़े मारते हैं। मैं उतारा देसी पत्रकार करमू, जय हरियाणा।
जय हरियाणा।